हेलो दोस्तों कैसे हैं आप आपका बहुत बहुत स्वागत है शियोम चैनल में दोस्तों आज हम बात करेंगे एंजल नंबर 1111 के बारे में दोस्ते ये एंजेल नमबर जो हमें रिपीटीडली दिखते हैं मुबाइल की स्क्रीन पर या नमबर प्रीट पर या किसी ми थी तरह से ये ओडिंग-बीज़ मिसे कुटीडली गहते हैं और ये माना जाता है कि युनिवर्स की तरब से या ब्रमान की तरब से हमें किसी साइन को दिखाया जा रहा है जो हमारी लाइफ के लिए important है, जरूरी है. हमें कोई संकेत दिया जा रहा है, ताकि हम उसको समझ कर, फॉलो करके आगे वाले जीवन के लिए समझ सकें कि क्या हो सकता है या क्या होने वाला है. तो एंजल नमबर हमें संकेत के रूप में दिखाये जाते हैं इसी तरह से आज हम बात करेंगे एंजल नमबर 1111 के बारे में यह आपको अकसर मोबाइल की स्क्रीन पर वाच में दिख सकता है दोस्तों जब हम हाई वाइब्रेशन में रुखते हैं हम एलाइन होते हैं यूनिवर्स से ब्रह्मान से हम एक रूप सकती में होते हैं तो यह माना जाता है कि हमें भी यूनिवर्स की तरफ से कहीं न कहीं हमारे लिए मदद या हेल्प मिलती है वो हमें इसी तरह से हेल्प प्रोवाइड कराते हैं संकेतों के रूप में अब ये हमारी duty है कि हम उसने समझे और उनसे लाव ले सके तो दोस्तो 1111 नंबर जो दिखाया जा रहा है हमें बार बार हमें दिखता है तो ये नंबर संकेत देता है कि आप universe के साथ align है एक एक रेखा में है सनरेखित है यानि कि आप और universe एक दूसरे से जुड़े हुए है contact में connect है अब ये हो सकता है आपको इस बारे में पता ना हो लेकिन जब हम inner work करते हैं जब हम pure रहते हैं soul wise हम pure और positive रहते हैं हमें पता नहीं होता ये हमारी habit बन जाती है जब हम positivity में होते हैं हम pure होते हैं हम किसी का भी बुरा नहीं चाहते हैं हम negativity से बहुत दूर है और हम हर एक चीज में अच्छाई जानते हैं अच्छाई को ही देखते हैं तो हमें मालूम भी नहीं होता है कि हम कब universe के साथ align हो गए हैं और जब ऐसी इस्तिती होती है तो हमें भी ब्रह्मान की तरब से संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं और ये संकेत हमें angel number के द्वारा दिखाये जाते हैं इसी तरह से 11-11 number एक बहुती शक्तिसाली और मजबूत number है जो आपको बताने की कोशिश कर रहा है कि आप universe के साथ align है दोस्तों जो आप 11-11 number देखते हैं तो ब्रह्मान युनिवर्स के तरब से आपको कहा जा रहा है संकेत के रूप में कि वो आपके साथ है और आपको आपकी life की हर एक phase में आपके support में हैं और आपको एक happy और सुकून और सुखद जीवन देने के लिए तयार है आपको बस ready रहना है उनके संकेत को समझ के patience के साथ और आन से और concentration के साथ उनके इन संकेतों को receive करने के लिए यदि आप life में कहीं न कहीं किसी भी बज़े से निराश हो रहे हैं तो उनका ये संकेत है आपको 11-11 उसी समय दिखाये जाने का कि आप इस भावना से निकलने के लिए तयार रहें और universe आपकी help में हैं 11-11 नमबर में जो 11 है वह एक master नमबर भी कहलाता है जो कि आत्म ग्यान अंतर द्रस्टी और wisdom intelligence का प्रतीक है इसका ये मतलब है कि आप इस spiritual रूप से ready हैं, तयार हैं और आप spiritual रूप से जागरित हैं ब्रह्मान के साथ एक होने के लिए universe आपका मार्ग दर्शन कर रहे हैं आपको इस रास्ते पर ले जाकर आपका ध्यान आकर्शित कर रहे हैं कि आप ready हैं आध्यात्मिक उर्जा को ग्रहन करने के लिए receive करने के लिए तो 11-11 नंबर इस तरह से भी आपको दिखने का संकेत देता है 11-11 नंबर जब आपको दिखाई देता है तो आपको ये भी बताने की कोशिश की जाती है universe की तरब से कि आप अपने thought पर अपनी बिचारों पर ध्यान दे किस तरह से जीवन में आगी बढ़ रहे हैं आपकी बिचार से आपको पुरी तरह से सतर्क होकर सोचना है और बिचारों की शक्ति में बहुत पावर होती है आप जिस तरह से सोचेंगे वही आपके सामने लाया जाएगा इसलिए आप सोच विचार कर जो भी अच्छा है उसको ही अपने मन और बचन में लाएं आपको पूरे awareness के साथ पूरी जागरुकता के साथ आगे कदम बढ़ाने का संकेत दिया जा रहा है क्योंकि संकल्प से स्रस्टी होती है और आप जो सोचिंगी विचार करेंगे तो आपको सोच समझ कर ही अपने विचारों को ध्यान से सोचना चाहिए 11.11 नमबर जब आपको दिखाई देता है तो आपको ensure किया जाता है कि आपके लिए जो है वै आपकी तरफ आ रहा है और आपको मिलकर रहेगा आप अपने सोच पर अपने इरादों पर मजबूती और विश्वास और धैरे बनाये रखें आपको उनिवर्स की तरफ से आपके लिए जो अच्छा है वै दिया जाएगा युनिवर्स आपके साथ लगातार आपको व्लैसिंग्स दे रहा है जो आपके लिए अच्छी अचीज है जो आप डिजर्ब करते हैं वह आपको जरूर प्रवाइड कराया जाएगा आपको 11-11 नमबर इस तरह से दिखाया जा रहा है तो आपको इसका संकीत समझना है आप जो विश्ष कर रहे हैं युनिवर्स उनको सुन रहे हैं और आपको उसी समय 11-11 नमबर दिखा के श्योर कर रहे हैं कि आपकी विश्ष को पूरा होने की रास्ते में वह आगे बढ़ रहे हैं युनिवर्स का संकेत है आपके लिए 11-11 नमबर के द्वारा कि आप सही रास्ते पर जा रहे हैं आपने सही पात पकड़ा हुआ है अपनी लाइफ का आप स्लोली स्लोली इस पर पॉजिटिवीटी के साथ आगे बढ़ते जाएं और आपको इसमें बहुत खुशिय और हैपिनेस मिलेगा युनिवर्स के तरब से आप युनिवर्स की ब्लैसिंग्स रिसीब करने के लिए रेडी रहें और ग्राटीट्यूट पे करते रहें आपको कहा जा रहा है कि आप युनिवर्स पर फेत रखें और धहरी पूर्वक वेट करें जो भी अच्छे आप के लिए वह की जा रही हैं 1111 नंबर की द्वारा आपको बताया जा रहा है कि आपके रास्ते में प्यार पौसिटिवीटी आरही है और जो भी पियटिवीटी है उससे आपको दोर किया जा रहा है धीरे धीरे आप सकारात्मक जीवन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और इसी से attract होकर आपके जीवन में सारी खुशियां आ रही हैं। जब आप positive energy में रहते हैं तो आप सारी खुशियों को attract करते हैं। आप money को, अच्छी lifestyle को, सुकून को, सम्रधी को attract करते हैं। युनिवर्स की तरफ से आपको ये बताया जा रहा है 1111 नमबर दिखा के। 1111 नमबर के द्वारा युनिवर्स आपको abundance, health, love, सारी चीजें आपको blessings के रूप में gift करने वाले हैं। बस आपको gratitude पे करना है, आपको अपने बिचारों पर ध्यान देना है और positivity के साथ आगे बढ़ना है। तो आपको आपकी life में आप जो भी चाहते हैं वो युनिवर्स की तरफ से मिलने के लिए तयार है। युनिवर्स आपको यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप सही मार्ग पर हैं, सही रास्ते पर चल रहे हैं और इसी तरह सकारात्मर्ग और purity के साथ आगे बढ़ते रहें। फिर आपको आपकी life में तरक्की और खुशियां मिलती चली जाएंगी। आप जहां होंगे आपके आसपास का माहौल आपकी वज़े से पॉजिटिव होगा और आपके विश्वास और आपके हैपिनेस को देखके आप पूरे माहौल को पूरे एन्वायर्मेंट को पॉजिटिव बना देंगे। तो आप 1111 नमबर यदि देख रहे हैं तो आपको खुश होना चाहिए। बहुत लखी हैं आप कि आपको युनिवर्स का साथ मिल रहा है। 1111 नमबर के द्वारा आपको ये भी बताया जा रहा है कि आपको आपकी लाइफ में अपॉर्चनिटी मिलने वाली हैं अपने लाइफ को अपने आने वाले फ्यूचर को और अच्छा बनाने के लिए तो इस मौके को बिलकुल भी मत हाथ से जाने दीजिए और युनिवर्स के बारे में सोचना है और थैंक्स गिव करना है तो आपको आपकी विश को पूरा करने के लिए हल्प मिलेगी जब आप अनकॉंसेंसली याने कि आपने पहले वाच या मोबाइल की स्क्रीन पर नहीं देखा है या आप वेट नहीं कर रहे हैं आपको अचानक ही 1111 दिखाई हैं और उस समय आपको वाच को देखते ही नहीं रहना है उस नंबर को देखना नहीं है आपको वहां से अपनी नजरों को हटा लेना है और अपनी विश को बोल कर छोड़ देना है फिर आपको तुरंध ही अगेन अगेन मोबाइल स्क्रीन पर नहीं देखना है मतलब आप अ संकेत है कि कभी किसी भी तरह से उनकी अब ये responsibility है कि आपकी वश्च को पूरी करें 1111 नंबर को spirituality से भी देखा जाता है आपके जीवन में आध्यात्मिक्ता, spiritual, जागरती बढ़ रहे हैं और आप अपने जीवन को एक चेतना के साथ सही जगहे पर सही दिशा में ले जा रहे हैं आपका अवचेतन मन आपको संकेत दे रहा है कि अब आपको जागरूख होके अपने कार और वैवार को करने की आवश्च रगता है आप 11-11 को बारवार देखते हैं तो यह संकेत है कि आप हाइस्ट पावर से हाइस्ट गुड से कनेक्ट हैं एंजल्स के द्वारा आपको संदेज दिया जा रहा है कि आपके साथ अब सकारात्मक रूप से बहुत से मेरिकल होने वाले हैं तो आपको positivity के साथ concentrate होके spiritual life में आगे बढ़ते जाना है 11-11 नमबर के द्वारा आपकी एंजल्स आपसे connect करने की कोशिश कर रहे हैं और आपको अपनी blessings दे रहे हैं और आपको यह बता रहे हैं कि अब आपके साथ आपकी life में सब कुद बहतर से बहतरीन होने वाला है और आपके अच्छे के लिए future के लिए good future के लिए कार किया जा रहा है एंजल्स नमबर 11-11 आपको healthy life और good future के लिए संकेत दे रहा हैं अब यह कब आपके सामने आएगा इसके लिए आप aware रहें और अच्छा और positive महसूस करें फिर अपनी life में miracles को होती हुए देखें एंजल्स का support और आसीरवाद और blessings आपको 11-11 नमबर के द्वारा बताई जा रहे हैं दिखाई जा रहे हैं एंजल्स नमबर 11-11 आपको abundance मिलने का संकेत देता है आपको सफलता मिल रही है good health मिल रही है यानि कि आप healthy-wealthy हो रहे हैं अपनी आने वाली life में वस आपको aware रहना है positivity के साथ universe के साथ align रहना है और आपको अपने thoughts पर ध्यान देना है एंजल्स आपको बताना चाह रहे हैं कि आप जो चाहते हैं आप वही सोचें तो universe आपके लिए कार कर रहे हैं आपकी wish को पूरा करने के लिए एंजल्स आपको 11-11 नमबर दिखा के आप miracle आप एक miracle के लिए थैयार रहे हैं आपके अनुसार होने लगेंगी और आप जीवन में जो चाहते हैं वह आपको देने की कोशिश की जाएगी universe आपकी favor में कार कर रहे हैं 11-11 इस बात का संकेत है तो दोस्तों जब हमें 11-11 नमबर नजार आता है अच्यानक से ही कई जगह उपर नजार आने लगता है तो हमें खुश होना चाहिए और अपने आपको positivity के साथ concentrate होके ध्यान पूरवक अपने thoughts को positive रखना चाहिए क्योंकि हम जो सोचेंगे विचार करेंगे universe के साथ हम align हैं तो हमें वही देने की कोशिश की जाएगी तो यह बहुत ही अच्छा नंबर है सकारात्मक positive नंबर है एंजिल के द्वारा हमें 1111 दिखाया जा रहा है हमारे good for future और fortune के लिए उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा आप इस संकेत को समझ कर अव अवेर होकर अपने कारियों में आगे बढ़ेंगे प्लीज दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए आपका सहयोग अमूली और महत्पूर्ण अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और खुश रहिए मिलते हैं अगले वीडियो में तैंक यू